Hello students, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. दोस्तों, आप सभी का आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे गणित विषय की पाठ्य योजना। तो पूरी वीडियो देखिएगा, ये आप लोगों की हेल्प के लिए वीडियो बनाई जाती है डेली बेसिस पे। अगर आप लोगों को वीडियो से हेल्प मिलती है, आप लोगों को किसी प्रकार का लाभ मिलता है वीडियो से, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और ऐसे ही डेली बेसिस पे वीडियो देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। आप सभी को पता है जिस पेज पे आप पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करते हैं उसके बीचों बीच आपको इस तरीके से पाठ्य योजना संख्या लिखना होता है। चाहे पाठ्य योजना संख्या लिखिए, चाहे दैनिक पाठ्य योजना संख्या लिखिए, उसको बीचों बीच लिखिएगा। जैसे यहाँ किनारे लिखा गया ऐसे मत लिखिएगा, इसके बीच में लिखिएगा, ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। डेट लिखना है, दिनांक लिखना है, जिससे ये पता चलता है कि किस डेट में आपने कौन सी पाठ्य योजना पढ़ाई है। विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में आप पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे। कक्षा हमारी आज की जो है वो एट्थ है। यहाँ पे जो आज का हमारा जो प्रकरण है चतुर्भुजों के क्षेत्रफल, ये आपका क्लास सिक्स्थ में नहीं पढ़ा सकते, सेवेंथ में पढ़ा सकते हैं और एट्थ में पढ़ा सकते हैं। कालांश है हमारे यहाँ पे, जो भी आपका पीरियड रहेगा, जिस पीरियड में आप जाएंगे इस चैप्टर को पढ़ाने, उसका यहाँ पे नाम लिखिएगा। प्रथम होगा तो प्रथम लिखिएगा, द्वितीय होगा तो दो लिखिएगा। मिनट यहाँ पे आपको कक्षा आठ में पढ़ा रहे हैं तो कम से कम चालीस मिनट की क्लास आपको लेनी ही है। आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है वो कितने मिनट की क्लास देते हैं, तीस मिनट की भी दे सकते हैं, पैंतीस मिनट की भी दे सकते हैं। नेक्स्ट आप देख सकते हैं विषय मैं बता चुका हूँ गणित है, और हमारा जो आज का पाठ का शीर्षक है या फिर इसको कह सकते हैं प्रकरण, प्रकरण हमारा आज है आज का चतुर्भुजों के क्षेत्रफल। ठीक है, आप इसके बाद देखेंगे यहाँ पे सहायक सामग्री लिखा गया है। सहायक सामग्री आप उद्देश्य के बाद भी लिख सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके कॉलेज वाले कहाँ लिखने के लिए कहते हैं। सहायक सामग्री में देख लीजिए क्या क्या लिखा गया है, चौक, डस्टर, लपेट, फलक आदि। अब आता है उद्देश्य। उद्देश्य में ये आपका सामान्य उद्देश्य नहीं, ये आपका विशिष्ट उद्देश्य है। ठीक है, इसको इसी को ही शिक्षण उद्देश्य भी कहते हैं। इसमें देखेंगे दो कॉलम बनाना है, उद्देश्य एक तरफ लिखिए, दूसरी तरफ लिखिए अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन। तो यहाँ पे देखेंगे पहला पॉइंट है ज्ञान, इसी को कहते हैं ज्ञानात्मक उद्देश्य। इसमें देखिए लिखा गया है, इन सबसे कोई मतलब नहीं है आपको, ये पॉइंट लिखे गए हैं। पहला पॉइंट देखिए है छात्रों में चतुर्भुज का यहाँ पे प्रत्यय विकसित होगा। दूसरा पॉइंट है छात्र समांतर चतुर्भुज का प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। तीसरा पॉइंट है छात्र सम चतुर्भुज का प्रत्यय विज्ञान कर सकेंगे। दूसरा हेडिंग है अवबोध, इसी को कहते हैं अवबोधात्मक। इसमें देखिए पहला पॉइंट लिखा गया है छात्र चतुर्भुज की व्याख्या भी कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र समांतर चतुर्भुज तथा सम चतुर्भुजों में अंतर कर सकेंगे। तीसरा है ज्ञानोपयोग। ज्ञानोपयोग में देखिए लिखा गया है छात्र चतुर्भुज के ज्ञान का उपयोग दैनिक जीवन में कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र चतुर्भुज के ज्ञान का उपयोग उच्च अध्ययन में कर सकेंगे। अगला हेडिंग है कौशल। इसमें देखिए लिखा गया है छात्र चतुर्भुज से संबंधित चार्ट बना सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र चतुर्भुज से चतुर्भुज से संबंधित प्रश्नों का को हल कर सकेंगे। अब आता है प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न lesson plan का सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग कहा जाता है क्योंकि इसको बनाने में बच्चों को काफ़ी दिक्कत होती है। सबसे पहले कम से कम आपका तीन प्रश्न पूछा जाना चाहिए प्रस्तावना प्रश्न अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न, पाँच प्रश्न मैक्सिमम होता है। अगर आपका नहीं होता पाँच में तो मैक्सिमम छः प्रश्न पूछ सकते हैं अपना प्रकरण निकलवाने के लिए, इससे ज़्यादा नहीं। तो देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न पूछा गया है, दो बिंदुओं को मिलाने पर क्या बनता है? बच्चे बोलेंगे रेखा बनती है। अब दूसरा प्रश्न है, देखिए यहाँ पे दो, जब दो रेखाएँ परस्पर एक बिंदु पर मिलती हैं तो कौन सी आकृति प्राप्त होती है? बच्चे बोलेंगे कोण। तो तीसरा प्रश्न है, तीन रेखाओं से घिरी बंद आकृति को क्या कहते हैं? त्रिभुज कहते हैं। इसी तरीके से फिर अगला क्वेश्चन पूछ लीजिए कि चार रेखाओं से घिरी बंद आकृति को क्या कहते हैं? तो बच्चे बोलेंगे चतुर्भुज। पांचवा प्रश्न पूछ लीजिए, चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र बताइए, बच्चे नहीं बता पाएंगे तो ये हो जाएगा समस्यात्मक प्रश्न बच्चों के लिए। समस्यात्मक यहाँ पे लिख दीजिए, समस्यात्मक प्रश्न जैसे होगा अपना उद्देश्य कथन बोलेंगे। उद्देश्य कथन देखिए यहाँ पे लिखा गया, बच्चों आज चतुर्भुज चतुर्भुजों के क्षेत्रफल के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। ठीक है, अब बच्चों को पता चल गया कि वो चतुर्भुज के क्षेत्रफल निकालना सीखेंगे आज की क्लास में, उसको आप प्रस्तुत करना स्टार्ट कर सकते हैं। हेडिंग लिखिए प्रस्तुतिकरण, इसको चार कॉलम में डिवाइड करना, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रिया, लड़कियों तो छात्राध्यापिका क्रिया हो जाएगा, छात्र क्रिया और श्यामपट्ट कार्य। पहला यहाँ पे शिक्षण बिंदु है चतुर्भुज का क्षेत्रफल। पहला विकासात्मक प्रश्न पूछे यहाँ पे चतुर्भुज किसे कहते हैं? बच्चे बताएंगे चतुर चारों भुजाओं, चार भुजाओं से घिरी हुई आकृति को, बंद आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। दूसरा प्रश्न है चतुर, यहाँ पे चतुर्भुज एक फिगर बना के ले जाइए आप चार्ट पे या फिर बोर्ड पे ही बना दीजिए इस तरीके से। चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करेंगे? बच्चे इसको नहीं बता पाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा, उनको नहीं पता, अभी क्षेत्रफल निकालना नहीं आता, तो ये हो जाएगा समस्यात्मक प्रश्न। अब इसके बारे में स्पष्टीकरण दीजिए, इसका सूत्र बता दीजिए बच्चों को इस फिगर का कैसे निकलेगा चतुर्भुज का क्षेत्रफल। एक बटा दो विकर्ण गुणे विकर्ण पर डाले गए अंतर्लंबों का योग, यानी कि जो ये अंतर्लंब डाले गए इनका योग, विकर्ण एक बटा दो गुणे विकर्ण गुणे विकर्णों पर डाले गए अंतर्लंबों का योग। ठीक है, इसी को यहाँ पे क्षेत्र, यहाँ पे फार्मूले के रूप में लिख दिया गया। हाफ ए सी जो आपका है वो विकर्ण है ये वाला, उसके बाद बी ई और डी एफ आपका अंतर्लंब है, दोनों उसका योग लिखा गया है। इसी के ऊपर कोई एक प्रश्न दे दीजिए। देखिए यहाँ पे प्रश्न दिया गया, एक चतुर्भुज का विकर्ण बारह सेंटीमीटर एवं इस पर डाले गए अंतर्लंबों की लंबाई क्रमशः आठ सेंटीमीटर पाँच सेंटीमीटर है, चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे चतुर्भुज का विकर्ण आपको पता है बारह सेंटीमीटर है, अंतर्लंबों का यहाँ पे अंतर्लंब कौन कौन से आठ सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर, तो सूत्र में रख दीजिए एक बटे दो गुणे बारह यहाँ पे हो जाएगा, गुणे आठ और पाँच ब्रैकेट में आ जाएगा, जुड़ जाएगा। तो बारह को आप दो से कट करेंगे तो यहाँ पे छः आएगा, अंदर आठ पाँच तेरह हो जाएगा, तेरह छः के अठहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि ये क्षेत्रफल है तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। अब अगला यहाँ पे शिक्षण बिंदु है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए बच्चों को बताइए, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है जो आधार यहाँ पे गुणे ऊंचाई होता है, आधार गुणे ऊंचाई। तो यहाँ पे आधार क्या होगा, आधार ये है ए बी, और यहाँ पे ऊंचाई तो आपको पता नहीं, इसलिए यहाँ पे एक लंब डाल दीजिए यहाँ से यहाँ तक, इसको कह दीजिए ई पॉइंट, तो डी ई इसकी लंबाई हो जाएगा, तो आधार ए बी गुणे डी ई हो जाएगा। या आप इससे एक प्रश्न पूछ लीजिए यहाँ पे बच्चों से, एक समांतर चतुर्भुज का आधार दस सेंटीमीटर और ऊंचाई सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर है, तो उसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो सभी चीज़ें यहाँ पे देखिए लिखी गई हैं। आधार यहाँ पे दस सेंटीमीटर का है, ऊंचाई आपका साढ़े सात सेंटीमीटर का है, सूत्र लगा दीजिए समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आधार गुणे ऊंचाई होती है, तो यहाँ पे दस सेंटीमीटर और साढ़े सात सेंटीमीटर का गुणा हो जाएगा, तो पचहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद अगला यहाँ पे शिक्षण बिंदु आता है समचतुर्भुज का क्षेत्रफल। अभी समांतर था, अब समचतुर्भुज का आ गया। समान, अब यहाँ पे विकासात्मक प्रश्न पूछा गया है, समांतर चतुर्भुज किसे कहते हैं? बच्चे बोलेंगे वह चतुर्भुज जिसके आमने सामने की भुजाएँ समान अंतर पर हों। दूसरा प्रश्न है सम चतुर्भुज किसे कहते हैं? बच्चे इसको नहीं बता पाएँगे, समस्या, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। जैसे समस्यात्मक प्रश्नों का अपना स्पष्टीकरण देंगे आप, स्पष्टीकरण देखिए यहाँ पे दिया गया है, वह समांतर चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएँ समान हों यानी बराबर हों उसे समचतुर्भुज कहते हैं। छात्र इसको क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे, ठीक है। यहाँ पे फिगर बना के दिखा दीजिए, ए बी सी डी, फिर ये, और यहाँ पे क्या है, ये सब देखिए लिखा गया ना, ये बराबर का साइन है। अगर एक ये भुजा जैसे यहाँ पे देखिए लिखा गया नौ सेंटीमीटर, तो ये भी नौ सेंटीमीटर होगा, ये भी नौ सेंटीमीटर होगा। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया सम चतुर्भुज का परिमाप कैसे निकालेंगे। जब सारे भुजाएँ बराबर हैं तो क्या करेंगे, परिमाप क्या होता है, एक साइड से चले और वहीं पे वापस आ गए, तो चार गुणे एक भुजा की लंबाई। परिमाप यहाँ पे देखिए अगर निकालना होगा तो नौ सेंटीमीटर एक भुजा है तो चार से गुणा कर देंगे तो नौ चौक छत्तीस आ जाएगा, छत्तीस सेंटीमीटर इसका परिमाप आ जाएगा। अब प्रश्न इसी से पूछा गया है, एक समचतुर्भुज की भुजा छः सेंटीमीटर है तो उसका परिमाप क्या होगा। परिमाप निकाल लेंगे आप आराम से। अभी मैंने बताया कि भुजा गुणे चार, चार गुणे भुजा, परिमाप का हो जाएगा यहाँ पे छः गुणे एक भुजा की, यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे एक भुजा की छः सेंटीमीटर है तो यहाँ पे चार होगा ये, ठीक है, यहाँ सही कर लीजिएगा। चार गुणे एक भुजा की लंबाई, चार गुणे एक भुजा की लंबाई करेंगे तो यहाँ पे आएगा आपका चौबीस सेंटीमीटर, सेंटीमीटर आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर नहीं आएगा क्योंकि परिमाप ही है, ठीक है, सही कर लीजिएगा उसको। एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल देखिए यहाँ पे निकालना है आपको। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल का सूत्र होता है एक बटे दो विकर्णों का गुणनफल, यानी कि एक बटे दो ये विकर्ण और ये विकर्ण दोनों का गुणनफल कर देंगे, यानी कि ए सी गुणे बी डी करेंगे। क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया एक सम, सम चतुर्भुज के दो विकर्ण क्रमशः बीस सेंटीमीटर और चालीस सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। विकर्ण यहाँ पे बताया गया है, ठीक है, एक बटे दो गुणे चालीस गुणे बीस कर दीजिए तो यहाँ पे दो से बीस का काट देंगे तो दस आएगा, चालीस गुणे दस क्या हो जाएगा चार सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। यही सारा यहाँ पे फार्मूला लिखा गया, इसको ध्यान से देख लीजिएगा। अब आता है यहाँ पे आपका पुनरावृत्ति प्रश्न। पुनरावृत्ति प्रश्न में देखिए यहाँ पे बच्चों से कुछ प्रश्न पूछेंगे आप, तो यहाँ पे देखेंगे सम चतुर्भुज का परिमाप क्या होगा, चार गुणे फोर ए, देखिए यहाँ पे लिखा गया ए फोर्टी नाइन नहीं लिखा गया, फोर ए, ए क्या है, एक भुजा है चतुर्भुज की, तो चार गुणे एक भुजा होती है, आपको पता है समचतुर्भुज का परिमाप। दूसरा प्रश्न है चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र बताइए। आप सभी को पता है चतुर्भुज का जिस तरीके का चतुर्भुज होगा उसका उस तरीके से निकलेगा। तीसरा प्रश्न है एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल छियानवे मीटर स्क्वायर, एक एवं एक विकर्ण सोलह मीटर स्क्वायर है, तो इसकी एक भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। इसको आपको सॉल्व करना है, समचतुर्भुज है, आराम से आप निकाल लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको क्षेत्रफल दे दिया गया है, एक विकर्ण दे दिया गया है, तो क्या होता है, यही आपको अभी फार्मूला मैंने यही ऊपर ही बताया है अभी जस्ट, एक बटे दो यही वाला फार्मूला है। देखिए जो इस क्वेश्चन में लगाया है, एक बटे दो गुणे विकर्णों का गुणनफल। तो एक यहाँ पे एक साइड रख लीजिएगा छियानवे, नाइन्टी सिक्स रख लीजिएगा, छियानवे बराबर हो जाएगा एक बटे दो गुणे एक, आपको यहाँ पे विकर्ण दिया गया है सोलह, दूसरा विकर्ण पूछा उसको ए मान लीजिए, तो यहाँ पे इस ये से ये कट जाएगा आठ हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से अगर ये काटेंगे तो बारह आएगा, बारह छियानवे, तो एक विकर्ण आपका सोलह था, दूसरा विकर्ण आपका बारह आ जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे हेडिंग डाल दीजिएगा गृह कार्य, ठीक है, गृह कार्य यानी कि होमवर्क। गृह कार्य हेडिंग डाल के ये दो क्वेश्चन दे दीजिएगा बच्चों को घर से करके लाने के लिए, जिससे बच्चे घर पे जाएं और आपके द्वारा दिए गए पढ़ाई गई चीज़ों को रिवाइज करेंगे तो उनको अच्छे तरीके से वो चीज़ तैयार हो जाएगी। यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न दिया गया, एक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल 750 मीटर स्क्वायर है, क्षेत्रफल दे दिया गया है तथा इसकी चौड़ाई 15 मीटर है, तो लंबाई आपको ज्ञात करना है। सिंपल सी बात है, जो ऊपर मैंने बताया था समांतर चतुर्भुज वाला फार्मूला, उससे रख के आप निकाल लेंगे। एक बटे दो गुणे आधार गुणे आपका लंब। अगला क्वेश्चन है, एक चतुर्भुज का विकर्ण आठ सेंटीमीटर तथा सम्मुख शीर्षों पे से डाले गए लंबों की लंबाई तीन सेंटीमीटर तथा चार सेंटीमीटर है। पहला जो आपको मैंने बताया था आपको सूत्र, उससे यहाँ पे आप चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको इस वीडियो के माध्यम से हेल्प मिली हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और ऐसी वीडियो डेली बेसिस पे देखने के लिए आप लोगों को लाभ मिले इसलिए यहाँ पे मैं डेली बेसिस पे वीडियो बनाता हूँ। अगर इसके अलावा भी आप लोगों को कोई वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में उसमें कमेंट भी कर सकते हैं। मैं एक से दो दिन के अंदर आप लोगों की वीडियो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचा दूंगा। आपको सिर्फ नीचे लाल कलर का या अब वो काले कलर का हो गया है ऐसे सब्सक्राइब बटन, तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखिए, जिससे मैं आप लोगों की वीडियो अपलोड करूँ तो उसके बारे में आपको पता चल जाए कि आपकी वीडियो अपलोड हो गई है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।